तो चले देख लेते हैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ इंग्लिश के लोग दोनों ही टाइब के ग्वेशन आंसर तो चाहे आपको जो है अप्टूबर में एकजाम देने हो या फिर आपको एपरेल में एकजाम देने हो दोनों ही साशन के बच्चे इन प्रपेर कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर लें बैल आइकोन को प्रेस करके ताकि आपके पास सभी लेटेस्ट अपडेट्स एंड इंग्लिश रिलेटिड वीडियो इजली पहुंसती रहें वीडियो को लाइक और जाज़-जाद न्यूымके पताने वाली हूं पहला कुशन आपके सामने हैं आप देख सकते हैं सबसे पहले हम डिसकस कर रहे हैं इसके शोर्ट आनसर टाइप क्वेशन अंसर ठीक है तो इसके बाद है आपका सेकिन क्वेशन तो ये questions के सामने bracket में इनके chapters name भी given है ताकि आपको पता रहे कि भी आपका कुन सा question किस chapter से आया है and basically exam में भी आपको इसी तरीके से दिया जाता है इसके बाद question number third and fourth आपके सामने है और इन question answers में word limit का भी धिहान रखा गया है तो जितनी word limit मांगी जाती है आपके exam में उसी के according है सारी question answers है इसके बाद question number five and six जो कि आप देख सकते हैं अब बात कर लेते हैं इस PDF की तो बच्चों ये PDF आपको में जाएगे हमारे telegram चैनल पे telegram का link description box में आपको दिया गया है तो वहाँ से PDF को आप ले सकते हो next question है वो आपके सामने है seven and eight तो इनको भी आपको अच्छे से prepare करना है उसके बाद question number nine and ten चलिए आगे बढ़ लेते हैं question number 11 and 12 भी आपके सामने है then question number 13 and 14 उसके बाद question number 15 and 16 then question number 17 and 18 आप इन सभी questions को अच्छे से prepare करें क्योंकि है multiple time repeated questions है and exam के point of view से भी काफी important है and ये PDF में telegram पे share कर दूँगी telegram का link description box में दिया गया है उसके बाद है question number 19 and then question number 20 तो आप इन question answers को अच्छे से prepare कर ले आगे बढ़ लेते हैं अभी में आपको सारे के सारे short questions दिखाए हैं अभी हम देखेंगे long questions video को like नहीं किया है तो like कर दो बच्छो ये हैं आपके long answer type questions तो यहां पर हम कुछ long questions भी discuss करने वाले हैं पहला question आपके सामने है और ये question आपको ये दो तीन तरीके से पूछा जा सकता है and answer आपको यही रहने वाला है ठीक है ये सारे chapter में पढ़ाए हूए हैं आपको line by line discuss किये हूए है and हर एक chapter के important question answers भी आपके सारे discuss किये हूए है पूरी playlist का link में description box में आपको दे दूँगी बाकि अगर आपको paper का pattern नहीं पता है कि English का paper कैसा आएगा तो वो वीडियो भी आपको description box में मिल जाएगी उसके बाद question number two आपके सामने है then हमारा question number three है ठीक है इसको भी आप देख लीजिए उसके बाद question number four sorry and lastly question number five so बच्चो इस वीडियो में हमने discuss के है 20 short question answers and five long question answers so I hope आपने यहां तक वीडियो को देखा होगा so यह pdf में telegram पे share कर दूँगी telegram का link description box में है सभी chapters की explanation भी आपको description box में मिल जाएगी इसके अलावा अगर आपके पास books नहीं है previous year के question paper नहीं है या फिर आप किसी course में enroll करना चाहते हो तो हमारा एक एप है एप का नाम है P.H.C. 5 study circle जहाँ पर आपको solid assignments और practical important question answers यह सारे चीज़ें मिल जाती है तो आप को download कर लो एप करिंग description box में दिया गया है और इसके लावा हमाँ पर हमने के सारे courses लोंच के हुए है जो काफी affordable है तो आप किसी course में भी अन्रोल कर सकते हो आप के तरूँ बाकि अगर आपके पास other subjects है यह सारे subjects आपको हमारे दूसरे चैनल पर पढ़ाया जा रहे है जिसका नाम है PhD, Pi, Study, Circle, NIS जो की NIS Board के बच्चों के लिए काफी helpful है और लागों बच्चे महां से पढ़ाई करते हैं घर बैठे तो आप हमारे इस दूसरे चैनल को भी जरूर से subscribe करें इस चैनल का लिंक की मैं दिस्क्रिप्शन बोक्स में दे दूगी तो चलिए, दू लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब सीवन नेक्स वीडियो तिल दन बीया लेर्नर और लेर्निंगलिस थाइंक्यों गुडबाई